चलिए, इसके पहले हम 50 पर्यायवाची देख चुके थे। आज इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन और पचपन, पांच पांच पर्यायवाची करके हम लोग देख रहे हैं। आज नंबर है इक्यावन का, जिसका नाम है गाय। गाय सबके घरों में होती है, बहुत नाम से इसको पुकारा जाता है, ऑलरेडी जानते होंगे। तो गाय को गौ कहते हैं, गौ माता ना, क्या कहते हैं? गौ माता। भद्रा बोलते हैं इसको। भद्रा का मतलब, भद्र मतलब होता है सज्जन, भद्र मतलब होता है सीधा। तो गाय बड़ी सीधी होती है ना। लोग कहते हैं ना कि दुधारू गैया का लतो सही बा, अगर गाय दूध देत बा तो ओकर लातो खाए ला कोनो दिक्कत नहीं है। मतलब गाय बहुत सीधी होती है, भद्र होती है, मतलब इसका नाम हो गया भद्रा ना। याद करने के लिए आपके दिमाग में ये चीज डाली जा रही है। तो कुछ चीजें रिलेटेड होती हैं इस शब्द से, कुछ चीजें होती हैं कि आपको ऐसे करके बता दिया जाता है कि आप इसको आसानी से याद कर लें। तो यहां पे गौ, भद्रा, सुरभि ना, सुरभि बोलते हैं ना, सुरभि क्या बोलते हैं? सुरभि बोलते हैं इसको। धेनु नहीं कहते हैं, कामधेनु गाय हमारी है, मतलब धेनु है, इसका नाम धेनु कहते हैं। गौरी कहते हैं। अब गौरी आपको किसको कहते हैं? पार्वती जी को। पढ़ा था आपने गणेश के पर्यायवाची में गौरी सुत, मतलब गौरी के पुत्र, मतलब गौरी कहते हैं इनको, गाय को है? क्या कहते हैं? गौरी। दोग्धी कहते हैं। दोग्धी का मतलब होता है दूध देने वाली ना, दोग्धी। तो ये आप देख पाए गौ, इसमें आप नाम जो आपको थोड़े अलग रख रहे हो तो नाम सुरभि होता, वैसे सुरभि सुरभि नाम सुने होंगे, गाय को ही कहते हैं। ये थोड़ा सा नाम अलग है, भद्र थोड़ा सा भद्रा है ये, इसको ध्यान देंगे, थोड़ा ये उल्टा लगेगा आपको। तो ये दो नाम छोड़ करके हमारे हिसाब से सारे नाम आपको समझ में आ रहे होंगे, पहले से सुने हैं, गौ, धेनु, गौरी, दोग्धी। लेकिन ये भद्रा और सुरभि थोड़े से अलग हैं, इनको ध्यान दे दीजिएगा, बाकी सब याद हो जाएंगे। घास, घास हमारे अगल बगल बहुत ज्यादा मात्रा में पाई जाती है, उसे अलग अलग नामों से लोग पुकारते हैं ना। दूब कहते हैं किसी को, किसी को तिनका बोलते हैं, तृण है ये सब, तिनका बोलते हैं इनको। इनको कुश कहते हैं कुछ लोग, ये कुश है, घास की एक जाति है कुश। तो दूब कहते हैं, कुश कहते हैं, तृण कहते हैं। साद, साद का मतलब आप नहीं ऐसे समझ में आ रहा है तो सलाद खाते हैं, तो सलाद जो बनता है ना, इन्हीं घास फूसों का ही बनता है। या फिर साग जो बनाते हैं, सलाद छोड़िए, साग, साग हमारे जो बनते हैं ये सब इन्हीं घासों के ही बनते हैं। अब वो थोड़े ऐसे घास हो जाते हैं, उनकी थोड़ी सी महत्ता बढ़ जाती है, क्योंकि आप खाते हैं तो क्रेडिट मिल जाता है, तो वो थोड़े से अच्छे क्वालिटी में आ जाते हैं। तो वही कह लीजिए आप, साग जो खाते हैं वो साद समझ लीजिए। तृण मतलब तिनका होता है, दुर्वा, दूब जैसे वैसे दुर्वा याद कर लीजिएगा।
तो यही नाम एक है जो थोड़ा सा अलग है, एक साध। बकिया दूब, कूस, तृण ये पहले से सुने हुए हैं। तृण मतलब तिनका कहते हैं, वही घास को ही तिनका कहते हैं। यहाँ पे चतुर, चतुर को आप ऐसे ही बोलते हैं, बड़े चालाक हो यार, बड़े तुम निपुण हो इस चीज में ना, तो ऐसे करके इसमें दिया गया होगा। विज्ञ, विज्ञ मतलब ज्ञानवान, अज्ञ मतलब जो कुछ नहीं जानता, विज्ञ मतलब जो सब कुछ जानता। निपुण, निपुण है नागर, देखिएगा ध्यान से, नागर है, नागर है। पटु, पटु मतलब, पट मतलब क्या होता था? दरवाजा। पट किसका पर्यायवाची था? कपड़ा का भी पर्यायवाची था। और ये पटु है, पटु का मतलब होता है बड़े वाक पटु हो, वाक पटु, वाक का मतलब बातचीत करना, पटु का मतलब होता है चालाक, बात करने में बड़ी चालाकी दिखाते हो, तो पटु का मतलब होता है चतुर या चालाक। दक्ष है, निपुण है, दक्ष है इस मामले में भाई। कुशल है, योग्य है। तो ये सारे सारे के सारे नाम आप सुने हुए हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजन आपको विज्ञ पे हो सकता है, बट पर्यायवाची में आपको ये विलोम में बताया गया होगा अज्ञ का विज्ञ। तो ये विज्ञ और नागर को छोड़ के निपुण, पटु, दक्ष, कुशल, योग्य, ये सब नाम आपके अगल बगल लिए जाते हैं। कोई ऐसा काम करता है जो कि चालाकी वाला काम होता है तो उनको इनमें से कोई नाम की उपाधि दी जाती है। दो नाम और ध्यान में रखिएगा, एक विज्ञ, एक नागर चतुर के पर्यायवाची हैं। इनको बार बार पढ़ने की कोशिश करिए, साथ में ध्यान दीजिए कि कौन सा हमारे मतलब व्यवहार में नहीं है, जिसको हम सुने नहीं है। तो जैसे हम बता रहे हैं या फिर इससे भी अच्छा तरीका आपके दिमाग में आ रहा है याद करने का, वैसे उसको अपने दिमाग में बैठा लीजिए। तो जब आप किसी चालाक व्यक्ति को देखें तो ये सारे नाम आपको तुरंत आ जाएं कि इसको इस इस नाम से भी हम पुकार सकते हैं। चलिए, चंद्रमा बड़ा ज्यादा पर्यायवाची इसका दिख रहा है, लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें ज्यादातर नाम है। तो पहले मैं नाम ही बता देता हूं। ये नाम आपके अगल बगल हो सकते हैं, आपके घर के अगल बगल बहुत सारे लोगों के ये नाम हो सकते हैं। इन नामों को पहले आप दिमाग में बैठाइए कि ये नाम आएंगे तो हम जानेंगे ये चंद्रमा का पर्यायवाची है। नाम में हम आपको दिखाएं तो सुधांशु, सुधांशु एक नाम है, इससे आप समझ सकते हैं ये चंद्रमा का पर्यायवाची है। और आपको मयंक मैं इधर दिखा रहा हूं, ये मयंक जो है आपका, ये भी एक नाम है। यहां पर एक सुधाकर है, ये भी एक नाम है। यहाँ पे शशि है, ये भी एक नाम है। राकेश है, ये भी एक नाम है। ये हिमधर है, ओके। कलाधर, इंदु, ये भी एक नाम है। ये नाम ही आपके हैं, एक दो तीन चार पांच छह तो नाम इसमें दिखाई दे रहे हैं। और इन नामों को आप कैसे याद में रखेंगे, मतलब आपके अगल बगल बहुत सारे लोग होंगे, उनको कोरिलेट करिए इनके साथ, और कोरिलेट करके याद करेंगे तो जल्दी से याद हो जाएगा कि चंद्रमा का ये सब पर्यायवाची है। आपके स्कूल में आपके फ्रेंड हो सकते हैं, तो इस प्रकार से याद हो जाएगा। बकिया चंद्रमा को चांद कहते हैं, ध्यान रखिएगा। ये सोम है, ठीक है।
इनको सोम कहते हैं। राकापति, पहले ध्यान दीजिएगा, देखिए राका मतलब पर्वत, ध्यान दीजिएगा, राक यहाँ पे राकेश आया, इसमें भी राक पर्वत है। यहाँ पे हिम मतलब भी आपका बर्फ का पर्वत है ना। हिम का मतलब ठंडा होता है, ठंडा को धारण करने वाला। जो चांदनी है या जो चंद्रमा हमारा है वो रात में आता है ना, और रात में क्या होता है, ठंडी लेके आता है। रात ठंडी होती है और वही दिन में देखते हैं सूर्य आता है तो क्या लेके आता है, गर्मी लेके आता है, इसीलिए उनको हिमधर कहा जाता है। राक जो देख रहे हैं या मृगांक शब्द जो है, मृग जैसी, जब पूरा चंद्रमा रात में देखेंगे जब बना रहता है तो उसमें पर्वत जैसी चीजें बनी रहती हैं, और बहुत ध्यान से देखेंगे तो उसमें हिरन की आकृति समझ में आती है। तो ये मृगांक इनको कहा गया है। राकापति द्विजराज, द्विज पर्यायवाची किसका था, चिड़िया का। अभी हाल में पढ़े हैं, द्विज ब्राह्मण पंडित का भी पर्यायवाची होता है। द्विजराज इसका नाम है, द्विजराज, वहां से आप याद रख सकते हैं। विदु, विदु भी इसका पर्यायवाची है। और कलाधर, बहुत सारी कलाएं होती हैं, देखेंगे कभी चंद्रमा आधा दिखता है, कभी और छोटा, कभी एक बिल्कुल चंद एक रेखा जैसा दिखता है ना, कभी पूरा थोड़ा गोला हो जाता है, पूरा पूरा गोला हो जाता है। तो इसमें बहुत सारी कलाएं हैं भाई, जो कई कलाबाजी दिखाता है क्या करता है वो बहुत सारी चीजें दिखाता है ना, उसी प्रकार इसको कलाधर कहते हैं, कला को धारण करने वाली। बहुत सारी कलाएं इसके पास होती हैं। कभी देखेंगे तो बिल्कुल एक लाइन सी धारी सी, फिर थोड़ा मोटा, धीरे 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 जब पंद्रहवां दिन आता है तो अपने पूरे आकार में चंद्रमा दिखाई देने लगता है। यहाँ पे मृगांक मैंने पह-, पहले ही बता दिया। निशाकर, चूंकि रात में आती है ये तो कह सकते हैं निशाकर। बकिया आपको समझ में आ रहे होंगे तो नाम को पहले आप दिमाग में रख लीजिए, उसके बाद जो बच रहे हैं उनको भी हमने बता दिया। राकापति, द्विजराज, द्विज पहले से याद है, द्विजराज याद कर लेंगे आप। विदु, कलाधर से बता दिया, बहुत सारी कलाएं इसके पास हैं, अलग अलग का आकार बदले कि मृगांक मतलब इसमें हिरण की संरचना दिखाई देगी आपको। हिमधर बताई दिया, ठंडापन लेके आता है। निशाकर मतलब रात को आती है। तो ऐसे करके ये भी आपके दिमाग में आ जाएगा। जो चीजें नहीं याद होती हैं ऐसे ही दिमाग में रख के याद किया जाता है, रट्टा मार के याद करेंगे कुछ समय बाद खत्म हो जाता है। जब कभी ऐसे नाम आ जाए, जब किसी ऐसी कोई समस्या घटना सामने घटे, तुरंत पूरा नाम याद कर लीजिए और किस किस नाम से जानते हैं। हो सकता है एक बार में पूरा ना याद हो, लेकिन धीरे धीरे दो एक बार में आप कोशिश करेंगे तो याद हो जाएगा। आइए देखते हैं चोर। अब चोर का पर्यायवाची याद करके आप मतलब खेल खेल सकते हैं। अब किसी ने चोरी किया, इतना नाम उसके हो सकते हैं, है ना। तो आइए इनमें देखते हैं, दस्यु बोलते हैं, दस्यु। चोर को क्या बोलते हैं? दस्यु है। साहसिक, सोचिए चोर को साहसिक बोला जाता है, साहस वाला काम है। अब किसी के घर में घुस के चोरी करना, अरे साहसी है, पकड़ा गया तो कूटा जाएगा, लेकिन हिम्मत करता है कोई बात नहीं, हमका कूटो, हम तो चोरी करेंगे। अब पापा की पॉकेट में से निकाल रही है पैसे, अब साहस वाला काम है, पापा जाने तो थूरेंगे, मतलब थूरेंगे ना, लेकिन उसके बाद भी हम चोरी करेंगे, तो ये साहसिक काम है ना। बहुत साहस जिसके पास होगा वही कर सकता है। तो आप कह सकते हैं चोरी करने के बाद मेरे जैसा साहसिक हो तो करके दिखाओ, हम तो कर लिए। <laughs> रजनीचर है, देख लीजिए, राक्षस का पर्यायवाची है ये ना। चोर को राक्षस कहा जाता है। रात को चलने वाला, तो रतिये में ज्यादा चोरी होती है, अब तो दिनों में मार देते हैं सब, है ना। ये पहले वाला लग रहा है पर्यायवाची लिखा गया है, अगर अब मालूम नहीं कि दिनों में चोरी मार देते हैं सब, बैठे बैठे मोबाइलिया के पैसे उड़ा देंगे सब। <laughs> पता नहीं है भाई, आगे चली गई ये दुनिया, अब नया कोई आएगा हो सकता है पर्यायवाची। खनक, खनक ना, जब चोर चोरी करके जाता है तो पैसे जो होते हैं, जेवरात जो होते हैं, वो क्या करते हैं, खनकते हैं, आवाज करते हैं कि नहीं करते हैं। अब रात में देखे होंगे पिक्चर उच्चर में, जब खनकता है तो भड़ाक दे कोई जगता है, बगल वाले में कोई घुसा है का, और जब उतना ऐसे ऐसे करके लाइट पहुंचता है, एक आध ठो मार के डंडा निकल लेता है जा। तो ये खनक। मोसक, मूसक जो होता है चूहा का पर्यायवाची होता है। अब मोसक तो चूहा जैसा ये होता है भाई, चूहा चोरी से आता है, अपना काट पीट के धीरे निकल लेता है, ऐसे ही ये भी चोरिये से आता है, बता के थोड़ा नहीं आता है कि हम आ रहे हैं, हमारा स्वागत करिए। <laughs> ऐसा होता तो फिर गांव वाले टूट पड़ेंगे ना। कितनी हिम्मत है बताइए, जानता है पकड़े जाएंगे तो इसमें सब हाथ धोएंगे, ऊ जकरा फूंक दो हवा से मुंह से तो उड़ जाएगा, वो दो चार फाइट ऐंठ लेता है उसी में। हाँ कि भाई अपना हाथ तो थोड़ा साफ उफ कर ले, कहीं गंदगी वंदगी हो तो साफ हो जाएगी। गांव वाले सब थूरते हैं ओकरा पकड़ के, लेकिन फिर भी बेचारा हिम्मत करके जाता है चोरी करने। इसीलिए इसका पर्यायवाची क्या है, नोट कर लीजिएगा, बढ़िया से इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, याद हो जाएगा।